हेलो नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सब लोग। मैं आशा करता हूं काफी बेहतरीन होंगे आप सब लोग। मेरा नाम है हरिओम सिंह और बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का HARIOM Education यूट्यूब चैनल पर। आज मैं Diversity in living organisms का लेक्चर नंबर टेन लेकर आया हूं। आज हम आपको पढ़ाएंगे phylum Ctenophora, Platyhelminthes, Nematoda, Annelida. पिछले लेक्चर में हम आपको पढ़ाए थे Phylum Porifera. मैं आशा करता हूं आप ये देख कर आए होंगे, अगर नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, लेक्चर नंबर नाइन है, उसको देख लीजिएगा। फिर मैं बताया था Phylum Coelenterata, ठीक है, या नाइडेरिया भी इसको बोला जाता है, कुछ लोग निडेरिया भी पढ़ते हैं, जो पढ़ना है वो पढ़िए, ठीक है। उसके बाद अगला फाइलम है Phylum Ctenophora. Ctenophora phylum आपके बुक्स में नहीं दे रखा है, आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है, लेकिन किसी किसी बुक्स में दिया होता है तो मैं सोचा बता देता हूँ, ठीक है। उसके बाद आज हम लोग देखेंगे Phylum Platyhelminthes. Phylum Platyhelminthes ये दो वर्ड से मिलकर बना है, प्लेटी और हेलमिन्थ्स, समझ गया। प्लेटी मतलब होता है फ्लैट, हेलमिन्थ्स मतलब होता है वर्म, कीड़ा, समझ गया। फिर हम लोग बात करेंगे निमेटोडा के बारे में, फिर हम लोग देखेंगे Phylum Annelida के बारे में, ठीक है। आज हम लोग मेनली चार फाइलम के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये आपके बुक्स में नहीं दे रखा है, लेकिन फिर भी मैं थोड़ा सा बता दूंगा, ठीक है। चलिए इस लेक्चर को शुरू करते हैं हम लोग। आज एक लाइट भी गड़बड़ हो गया, लगातार डांस किया जा रहा है लाइट, देखो डांसिंग चल रहा है, भिंगाना पड़ेगा। अब बोर्ड सूखेगा नहीं जल्दी, ठंड में बहुत समस्या होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब क्या पढ़ना है हम लोग को, Phylum Ctenophora. हेडिंग डालिए कॉपी में, Phylum Ctenophora, Phylum Ctenophora.
ये फाइलम कितना नंबर पे है? तीसरा नंबर पे, ठीक है। आपके बुक्स में लेकिन नहीं दे रखा है, समझ गए। चलिए अब हम देखते हैं इस फाइलम का कुछ कैरेक्टर। अब शांत से रहना, नौटंकी लाइट लगा रखा। ये फाइलम होता कैसा वो देखो ध्यान से। ये ना एक बॉल के समान होता है, समझ गए, क्या चीज के समान? बॉल के समान। और इसके बॉडी पे ना आठ ऐसा ऐसा निशान बना होता है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, समझ गए। इसके बॉडी पे ऐसा बना होता है, समझ गए। और क्या होता है, यहां पे और यहां पे दो टेंटिकल्स निकला होता है, ठीक है। अब जो आपको ये इस टाइप का स्ट्रक्चर दिख रहा होगा, ठीक है, इस स्ट्रक्चर को बोला जाता है कॉम्प्लेट। क्या बोला जाता है बता? अरे जोर से बोलना भाई, कॉम्प्लेट। क्या बोला जाता है? कॉम्प्लेट। ये क्या है? कॉम्प्लेट। कितना है? एट नजर आ रहा होगा, आठ होता है। ये जो फाइलम है इसको ना समुद्री अखरोट भी बोला जाता है, सी वॉलनट। अखरोट टाइप का लग रहा है, खा नहीं जाना, समझ गए ना। इसके पास आठ कॉम्प्लेट होता है, एट कॉम्प्लेट्स, समझ गए, जो कि आपको दिख रहा है, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, समझ गए, क्लियर। और ये जो फाइलम होता है ना, इसके पास एक यूनिक कैरेक्टर होता है, इसको हम बोलते हैं बायोल्यूमिनेसेंस, ठीक है। बायो का मतलब होता है लिविंग, ठीक है, और ल्यूमिनियस मतलब क्या होता है बता? जो लाइट को एमिट करता है, ठीक है, जिसके अंदर से लाइट निकलता है। अरे यही ना पढ़े थे, ऑब्जेक्ट दो टाइप का होता है, luminous object, non luminous object. Luminous object क्या होता है? ऐसा ऑब्जेक्ट जो लाइट एमिट करता है, एमिट मतलब निकालता है। जैसे हो गया सन, ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है, वो लाइट को निकालता है। बल्ब कैसा है? ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट। अभी मैं नहीं देखूंगा बल्ब पे, नहीं तो दिखना बंद हो जाएगा, समझ गया ना। तो कैसा ऑब्जेक्ट है? Luminous object. तो ऐसा लिविंग ऑर्गेनिज्म जो लाइट को एमिट करता है उसको हम बोलते हैं बायोल्यूमिनेसेंस प्रॉपर्टी रखने वाला ऑर्गेनिज्म। मतलब ये जो फाइलम टीनोफोरा है, इसका जो ऑर्गेनिज्म होता है अपने अंदर से लाइट को एमिट करता है, समझ गया।
ये ऑर्गेनिज्म का यूनिक कैरेक्टर क्या है, ये लाइट को अपने अंदर से निकालता है, समझ गए। और डिफरेंट डिफरेंट कलर का होता है। जैसे दिवाली में हम लोग अपना घर सजाते हैं ना, तो क्या होता है, अलग अलग कलर का वो क्या बोलते हैं उसको, जो भी बोला जाता है, लत्ती बल्ब जो भी अनसंट बोला जाता है, उस सबको जो घर पे लटकाते हैं, ठीक है, देखने में कैसा लगता है, काफी सुंदर लगता है। तो वैसा ही कुछ समुद्र के अंदर भी डिफरेंट डिफरेंट कलर का लाइट जल रहा होता है। क्यों जल रहा होता है? क्योंकि समुद्र के अंदर टीनोफोरा होता है। टीनोफोरा बहुत अंदर में पाया जाता है, समझ गए, और वहां पे लाइट फैला के रखता है और बहुत सुंदर लगता है अंदर में, ठीक है। अंदर घुस नहीं जाना <laughs> देखने इसको, ठीक है। गूगल पे आप सर्च कर लेना, मिल जाएगा। जी I F जो होता है उसको जाके देख लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़े हम लोग, काफी अच्छा लगेगा देखने में, समझ गए ना। सर्च कीजिएगा टीनोफोरा जी I F, आपको मिल जाएगा, हिलता हुआ वाला फोटो, चमकता हुआ, बहुत सुंदर लगेगा देखने में। चलिए आगे बढ़े हम लोग। अब मैं वीडियो को एडिट करके वो लगाऊंगा नहीं, ठीक है, क्योंकि टाइम इतना नहीं होता है, एडिट करने में बहुत टाइम वेस्ट होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बस इतना ही बताया, ठीक है, फाइलम टीनोफोरा के बारे में। अगर आप इलेवेंथ में जाएंगे, ठीक है, इलेवेंथ एनसीईआरटी में भी लगभग समझिए आ, इतना बस दे रखा है, समझ गया ना, आधा पेज बस दे रखा है इसके बारे में, आधा से भी कम में दे रखा है, ठीक है ना। तो आपको चिंता करने का जरूरत नहीं है। जो आपको इलेवेंथ एनसीईआरटी में ये चैप्टर में पढ़ना है उसका लगभग लगभग चीज़ मैं यहाँ पे पढ़ा दूंगा, ठीक है। तो आपको चिंता करने का जरूरत नहीं है, क्योंकि एग्जाम में आता है तो मैं पढ़ाऊंगा ही, ठीक है। चलिए आगे बढ़े हम लोग, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। फाइलम टीनोफोरा खत्म हो गया, अब आते हैं अगला फाइलम पे, फाइलम प्लेटीहेलमिन्थ्स। नेक्स्ट फाइलम क्या है, फाइलम प्लेटीहेलमिन्थ्स। ये प्लेटीहेलमिन्थ्स दो वर्ड से मिलकर बना है। पहला प्लेटी, प्लेटी का मतलब होता है फ्लैट, हेलमिन्थ्स मतलब होता है वर्म, ठीक है। वर्म मतलब कीड़ा, ऐसा कीड़ा जो फ्लैट हो। फ्लैट मतलब समझते हो, चिपटा, समझ रहे हो, चिपटा, क्लियर। अरे फ्लैट ऐसा प्लेन चिपटा, समझ गया ना, उसी को हम बोलते हैं। जैसे ये देखो, हाँ कहाँ गया ये, जैसे ये हो गया, क्या है, वाइटनर है, तो ये कैसा है बता, फ्लैट है, दिख रहा है, नीचे भी फ्लैट प्लेन और ऊपर भी प्लेन, समझ गया ना, क्लियर। तो इसी टाइप का ये ऑर्गेनिज्म होता है, हालांकि इतना मोटा नहीं होता, ठीक है, लेकिन इसको क्या बोला जाता है, फ्लैट वर्म, ठीक है। अब इसका फोटो बना लेते हैं हम लोग, ठीक है, किसका, प्लेटीहेलमिन्थ्स का, ठीक है। ये पतला सा लंबा सा कीड़ा होता है, क्लियर। हालांकि इसका बहुत डिटेल में आपको नहीं बनाना है, समझ गया ना।
बहुत ज्यादा डिटेल में आपको इसके बारे में नहीं जानना है, ठीक है। इसी टाइप का कुछ कीड़ा होता है। ये जो इसका मुंह होता है ना, ये खाना वगैरह को सक करने वाला होता है, खींचने वाला होता है, चूसने वाला होता है, तो इसको सकर बोला जाता है। इसका ये वाला रीजन गर्दन वाला है, नेक वाला रीजन, बॉडी इसका कुछ यूं होता है, ठीक है, समझ गए। इसको हम क्या बोलते हैं? प्लेटीहेलमिन्थ्स, फ्लैट वर्म है। देखो नीचे से भी चिपटा, ऊपर से भी चिपटा। क्लियर, समझ गया? अरे समझा कि नहीं समझा? तो इस फाइलम को हम लोग क्या बोलते हैं? Also called as flat worm. क्यों बोलते हैं फ्लैट वर्म? क्योंकि ये फ्लैट है, ठीक है, समझ गए। ये फाइलम ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है। कैसा होता है बता? ट्रिप्लोब्लास्टिक। ट्रिप्लोब्लास्टिक का मतलब बता क्या होगा? इसके पास इक्टोडर्म भी होगा, इंडोडर्म भी होगा, मीसोडर्म भी होगा। जो बच्चा को समझ में नहीं आता है वो जाके पिछला लेक्चर देख, समझा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इंडोडर्म भी होगा इसके पास, मीसोडर्म भी होगा, अरे सब बता रहा हूं भाई, और इक्टोडर्म भी होगा, तीनों का तीनों होगा, ठीक है। मिसोग्लिया के जगह पे क्या आ गया? मीसोडर्म आ गया। तीनों जर्म लेयर इसके पास प्रेजेंट है। क्लियर, समझ गए। अब देखो इसका जो बॉडी है ना, डोर्सल साइड में भी फ्लैट है और वेंट्रल साइड में भी फ्लैट है। हाँ? ये क्या बोल दिए, समझो। डोर्सल मतलब क्या होता है? डोर्सल मतलब होता है पीठ। क्या होता है? पीठ। तुम्हारा पीठ कहाँ है? ये वाला, ठीक है। ये कौन सा साइड हो गया? डोर्सल। कौन सा साइड? डोर्सल। कौन सा साइड? डोर्सल। ये वाला कौन सा साइड? वेंट्रल। ये कौन सा साइड? वेंट्रल। कौन सा साइड? वेंट्रल। ये कौन सा साइड? डोर्सल। क्लियर, याद रखना है डोर्सल और वेंट्रल में डिफरेंस, समझ गए ना? बहुत इंपॉर्टेंट है, बच्चा सब इसमें कंफ्यूज रहता है, कभी डोर्सल इसको बोल देगा, कभी इसको बोल देगा, कभी इसको बोल देगा, पता नहीं किसको किसको बोलेगा डोर्सल, ठीक है, समझ गया ना। तो डोर्सल वेंट्रल में डिफरेंस क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है, क्लियर। डोर्सल समझ में आ गया ना, पीठ वाला साइड, वेंट्रल ये वाला, कंफ्यूज नहीं होना। क्लियर? अरे सही है ना। जैसे मान ले ये एक आदमी है, जैसे मान ले, कैसे बनाओ, जैसे मान ले ये आदमी है, अरे छोड़ इधर देख रहा है, मान ले इसका नाक है, ठीक है, नाक है, चल ये आदमी है, समझ गया, इसका ये कौन सा साइड है? पीठ वाला साइड है। पीठ के लिए हम क्या बोलते हैं? डोर्सल, और आगे वाले के लिए वेंट्रल, ठीक है, क्लियर। अरे समझा? अरे इससे इजी फोटो, सीधे मुंह ऐसे कर देना, ऐसे ही कर दे, नहीं बनेगा तो। क्लियर। तो डोर्सल वेंट्रल में कोई भी डिफरेंस में कंफ्यूजन तो नहीं है ना? डोर्सल मतलब पीठ, वेंट्रल मतलब आगे वाला। अरे वेंट्रल मतलब आगे वाला साइड, ठीक है, किसमें? इन आदमी, आदमी में, समझ गए? जानवर में नहीं होगा। जानवर का डोर्सल क्या होगा? पीठ। आदमी कैसे था पहले? ऐसे झुका हुआ, समझ गए, ऐसे, ठीक है। बंदर को देख, चिंपांजी को, उसका पीठ क्या है? ये वाला डोर्सल, ऐसे ऐसे चलता है, ऐसे ऐसे करके, समझ गए, ऐसे ऐसे करके चलता है, ऐसे ऐसे करके, तो उसका पीठ क्या है? डोर्सल, और पेट वाला साइड वेंट्रल। याद रखना, इसमें कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ये वर्ड बच्चा को बहुत परेशान करता है। तो ये जो ऑर्गेनिज्म है कौन सा? Phylum Platyhelminthes, इसका पीठ वाला साइड, ऊपर वाला साइड, देखो इसमें पीठ ये हो गया, वेंट्रल अंदर वाला साइड, ठीक है, दोनों का दोनों फ्लैट होगा, मतलब ये डोर्सो वेंट्रली फ्लैट ऑर्गेनिज्म है। कैसा है? डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड होता है, समझ गए? डोर्सो मतलब समझ में आ रहा है? डोर्सल, डोर्सल मतलब पीठ वाला साइड, ठीक है, वेंट्रल मतलब, वेंट्रली मतलब वेंट्रल, वेंट्रल मतलब पेट वाला साइड, क्लियर, पेट वाला साइड कीड़ा का, क्लियर। अरे समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, पानी भी गिर गया। चलिए आगे बढ़े हम लोग, बढ़ते हैं आगे, इजाजत हो तो आगे बढ़ते हैं। ये ऑर्गेनिज्म देखने में कुछ पत्ता टाइप का भी लगता है, पत्ता भी क्या होता है? ऊपर में फ्लैट, अंदर से फ्लैट, ठीक है। किसी किसी बुक्स में लिखा रहता है लीफ लाइक एनिमल्स, लिख देता हूं मैं, इसमें किसी को कोई भी तकलीफ, पीड़ा, कष्ट नहीं होना चाहिए। ये जो ऑर्गेनिज्म होता है इसके पास टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है। कैसा होता है बताओ? Tissue level of organisation. अरे समझ में आया कि नहीं आया? बिल्कुल नहीं आया। अरे सही है कि नहीं है? सही है तो बोल।
ठीक है, चलिए आगे बढ़े अब हम लोग। क्या इसके पास बॉडी कैविटी होता है? बॉडी कैविटी अर्थात सिलोम, ये मैं कौन सा भाषा बोलने लगा, ठीक है। क्या इसके पास सिलोम होता है? नहीं होता है। इसके पास बॉडी कैविटी नहीं होता, मतलब अब्सेंट है, एब्सेंट, ठीक है। Roll number five absent sir, ऐसा भी नालायक स्कूल में मिलता है, एब्सेंट सर करने वाला। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये हम लोग के क्लास में खूब चलता था, ठीक है। रोल नंबर फाइव तो एब्सेंट सर, ठीक है। आगे बढ़े अब हम लोग। चलिए अब है इंपॉर्टेंट टॉपिक हम लोग देखने जा रहे हैं। आगे बढ़े, आगे चलिए आगे बढ़ते हैं। कहां पर थे हम लोग? सिलोम, ठीक है। सिलोम क्या होता है? एब्सेंट। किसमें? प्लेटी हेलमिन्थ्स में, फ्लैटवर्म में। समझ में तो आ ही गया होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। चलिए अब ये जो आपका प्लेटी हेलमिन्थ्स था, ठीक है, इसके पास सांस लेने वाला सिस्टम नहीं होता, ना ही सर्कुलेटरी सिस्टम होता। तो इसमें respiratory and circulatory system are absent, गायब है। सबको समझ में आया? जिसको नहीं आया हाथ उठाओ। अरे आया? नहीं आया, ठीक है। अब ये जो प्लेटी हेलमिन्थ्स है, इसके बॉडी के ऊपर हड्डी नहीं होता, स्केलेटल नहीं होता, क्लियर? स्केलेटन इसमें एब्सेंट होगा। अरे क्लियर कि नहीं है क्लियर? हो गया होगा क्लियर, ठीक है। ये जो ऑर्गेनिज्म है ये फ्री लिविंग भी हो सकता है, मस्त रहेगा तुम्हारे जैसा। इसका एग्जाम्पल हो गया प्लेनेरिया। क्या हो गया? प्लेनेरिया, आराम से रहेगा। कुछ ऑर्गेनिज्म पैरासिटिक होगा। पैरासिटिक का मतलब समझते हो? नहीं समझते हो? चलिए मैं बताता हूं। ऐसा ऑर्गेनिज्म जो आपसे कुछ लेकर चला जाए और आपको कुछ न दे, वही है पैरासाइट। कुछ लोग सोच रहे होंगे रिलेटिव तो ऐसे ही लगते हैं। अबे शांत रह, शांत, समझ गया ना, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। तो पैरासिटिक ऑर्गेनिज्म, पैरासिटिक ऑर्गेनिज्म क्या होता है? लिवर फ्लूक, आपसे लेकर चला जाता है बट आपको कुछ भी नहीं देता, समझ गया ना, सब खाना पीना टांग के ले जाता है और कुछ भी नहीं देता, ठीक है। ये जो फ्लैट, क्या बोल रहा हूँ, ये जो फ्लैटवर्म है, ठीक है, फ्लैटवर्म है, इसके पास ना दिमाग उमाग होता है, समझ गए, बिल्कुल तुम्हारे इतना, ठीक है। तो इसके पास नर्वस सिस्टम वेल डेवलप्ड होता है, ठीक है, नर्वस सिस्टम वेल डेवलप्ड है, समझ गया, पूरा बढ़िया मस्त होता है, वेल डेवलप्ड, लेकिन पुराने टाइप का होता है, समझ गए। And primitive brain is present, पुराने टाइप का, and primitive brain is present, समझ गया, मतलब इसमें अच्छे से नहीं होता है, जैसे हम लोग के पास ब्रेन है ना, उस टाइप का एग्जैक्ट नहीं होता है, समझ गया। और भी इसका एग्जाम्पल है प्लेनेरिया, प्लेनेरिया तो बता ही दिया, ठीक है, प्लेनेरिया हो गया। प्लेनेरिया के बारे में आपको आगे भी पढ़ना है, किस टाइप का होता है, इस टाइप का कुछ होता है ऑर्गेनिज्म, ठीक है। क्या है? प्लेनेरिया। लग रहा है कि तुम्हें ही देख रहा है, तुम्हारा गला दबाएगा, ठीक है। चलो और भी है, ठीक है, ये जैसे मान ले लीवर फ्लूक हो गया, ये सब क्या है? प्लेटीहेलमिन्थ्स का एग्जाम्पल। जो जो एग्जाम्पल सब इंपॉर्टेंट था वही सब बताया, ठीक है। और भी लिख दूं, जैसे पोर्क टेपवर्म एक होता है जिसको टीनिया सोलियम बोला जाता है, ठीक है, टीनिया सोलियम साइंटिफिक नेम है, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं? पोर्क टेपवर्म, समझ गया ना, पोर्क सुअर वाला, क्लियर। ड्यूगेसिया प्लेनेरिया, ठीक है, ड्यूगेसिया क्या होता है? प्लेनेरिया, ठीक है, ठीक है। बीफ टेपवर्म भी होता है, बीफ टेपवर्म भी एक होता है, टीनिया Family का ही मेंबर है, क्लियर। Family नहीं बोलो, Genus बोल दो, ठीक है। टीनिया सैजिनाटा लिखना है तो लिख सकते हैं, टीनिया सैजिनाटा, बीफ टेपवर्म, ठीक है। आगे बढ़े हम लोग, इस सब मुद्दा पे मैं कमेंट नहीं करने वाला, समझ गया ना, ठीक है, नहीं तो बवाल मचता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और भी होता है फैसियोला, लीवर फ्लूक। अरे भाई सोशल मीडिया है, कुछ भी बोलने वाला नहीं होता, <laughs> ठीक है, क्लियर। ये सब है कुछ। ब्लड फ्लूक भी होता, ब्लड में रहने वाला, समझ गया ना, ये सब आपको याद कर लेना है, समझ गए, क्लियर। पोर्क टेपवर्म, प्लेनेरिया, इस सब के बारे में आपको याद कर लेना है, समझ गया, क्लियर। हम्म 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 स्पेलिंग इसका गड़बड़ लग रहा है, सीजोस्टोसोमा, सीजोस्टोसोमा, क्लियर, समझ गया ना, क्लियर। इसको जल्दी से नोट डाउन कर लीजिए। अब हम आते हैं अगले फाइलम पे। क्या क्या पढ़ा दिया अभी तक, चार फाइलम हो गया। Phylum Porifera, समझ गए, पोरीफेरा जिसके पास पोर था। फिर नाइडेरिया जिसके बारे में आप पढ़ चुके हैं। नाइडेरिया का कुछ और भी फीचर है, उसको फाइसेलिया, उसमें एक ऑर्गेनिज्म आता है, ठीक है, बहुत खतरनाक होता है, अगर आप उसको टच करोगे तो आपके ऊपर अटैक कर देगा, जिसके बारे में मैं कल बताना भूल गया था, हालांकि वो आपके बुक में नहीं दे रखा है, समझ गया ना। बहुत खतरनाक ऑर्गेनिज्म होता है, जैसे आप उसको छुओगे आपके ऊपर वो, जैसे मान लो एक बार किसी को भी तंग करने जाओगे तो अटैक कर देता है ना, उसी टाइप का वो अटैक करता है, बहुत खतरनाक होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे बढ़े आगे। चार फाइलम हो चुका है, आज दो और पढ़ाना है, ठीक है। Phylum Platyhelminthes देख लिया हम लोग, प्लेटी मतलब क्या होता है, फ्लैट, ठीक है। अब अगला हम जो पढ़ने वाले हैं वो है राउंड वर्म, राउंड वर्म या थ्रेड वर्म भी बोला जाता है, धागा टाइप होता है। हम्म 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 बोर्ड भींग गया, फिर सुखाने में हालत खराब होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये सब पढ़ लो, बहुत काम देगा आगे। अगर आपको बायो लेना है तब तो समझिए आपको आगे बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ेगा इस सब चैप्टर में। इलेवन ट्वेल्थ में बहुत सारा चैप्टर पढ़ना है, समझ गया ना, तो आपका बहुत सारा चैप्टर यहीं पे रेडी हो जाएगा अगर काफ़ी ध्यान से अगर आप इस सबको करेंगे तब। क्लियर? तो चिंता करने का बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। आगे बढ़े, अब हम लोग बढ़ते हैं।
क्या क्या पढ़ा दिया? फाइलम प्लेटीहेलमिन्थ्स हो चुका है, ठीक है। फाइलम एस्केलमिन्थस के बारे में अब हम लोग पढ़ते हैं। निमेटोडा भी इसको बोला जाता है, एस्केलमिन्थस कौन सा फाइलम है? चौथा फाइलम, ठीक है, क्लियर। एक और नाम है इसका निमेथेमिन्थस। छी, इससे इतना गंदा स्मेल निकलता है कि आप सोच भी नहीं सकते हो भाई, बहुत गंदा स्मेल निकलता है। देखो भाई, अब इस वर्ड को ना हम ब्रेक करते हैं, ठीक है। इसका मतलब होता है, नीमे का मतलब होता है थ्रेड, क्या होता है? थ्रेड। और हेलमिन्थ्स का मतलब होता है वर्म। ऐसा ऑर्गेनिज्म जो थ्रेड जैसा दिखे उसको हम बोलते हैं एस्केलमिन्थस। ये जो ऑर्गेनिज्म है ये ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है। कैसा होता है? ट्रिप्लोब्लास्टिक। ट्रिप्लोब्लास्टिक का मतलब सभी लोगों को पता है, अरे भाई कितना बार बताऊं, ठीक है। ये ऑर्गेनिज्म देखने में कैसा होता है? गोला, सिलेंड्रिकल टाइप होता है। कैसा होता है? सिलेंड्रिकल। बनाकर दिखाऊं क्या? यहां दिखाता हूं बना के, ठीक है। कैसा है? सिलेंड्रिकल टाइप। अगर आप इसको ऐसे काटोगे तो कैसा दिखेगा? सिलेंड्रिकल। जैसे मानो ना ये ऑर्गेनिज्म है इस टाइप का, इसको अगर काटोगे, काटोगे मतलब मैं खोल के दिखाता हूँ इस मार्कर को, ठीक है, इस टाइप का कुछ दिखेगा। कैसा है? सिलेंड्रिकल है, क्लियर। तो ये कैसा है बता? ऑर्गेनिज्म देखने में सिलेंड्रिकल टाइप नहीं लग रहा है, सिलेंड्रिकल तो ये ऐसे भी लग रहा है बिना काटे, ठीक है, ऐसे राउंड भी लग रहा है इसको काटने के बाद, समझ गया ना। तो ये ऑर्गेनिज्म कैसा है? सिलेंड्रिकल वर्म है, क्लियर। इसमें किसी को कोई भी डाउट नहीं होगा, ठीक है। इसके पास स्यूडोसिलोम होता है, ठीक है। अब जरूरी नहीं है कि हर एक मेंबर इसका सिलेंड्रिकल ही एग्जैक्ट होगा, क्लियर। हर एक मेंबर एग्जैक्ट सिलेंड्रिकल नहीं होता, समझ गया ना, ठीक है, ठीक है। इसका कुछ मेंबर में मतलब करीब करीब रेडियल सिमेट्री भी होता है, करीब करीब बाइलेटरल भी होता है, ठीक है, दोनों टाइप का होता है, लेकिन जनरली बाइलेटरल को प्रेफर किया जाता है क्योंकि मोस्टली वही होता है, समझ गया ना। आपके बुक में क्या दे रखा है वो तो मुझे नहीं पता, एक मिनट बस वेट कीजिए, मार्कर में भी थोड़ा इंक डालना है, मैं बुक लेकर आता हूँ।
कौन सा है? निमेटोडा का। बाइलेटरल ही दिया होगा, नहीं तो किसी किसी में वो भी होता है, क्या बोलते हैं, रेडियल सिमेट्री। कौन सा है भाई? फाइलम निमेटोडा। वीडियो वगैरह ठीक ठाक से बन रहा है ना, सब सही है, ठीक है। एक घंटा सोलह मिनट पे कट जाता है ना, इस चीज़ का मैं ध्यान रखूँगा। फाइलम देखो भाई, ये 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 टीनोफोरा मिल गया, देखो यही है टीनोफोरा, दिखा, दिख रहा है, यही है टीनोफोरा, दिखा, अरे दिख रहा है कि नहीं, मुझे तो नहीं दिख रहा। एक सेकेंड रुक जा, ब्राइटनेस बढ़ा के मैं चेक कर लेता हूँ, एडिट करने में टाइम बहुत वेस्ट होता है, ठीक है। रुक जा, हाँ देख इधर दिखा, हाँ अब दिख गया होगा। अब बोर्ड पे फोकस कर देता हूँ, हाँ हाँ ठीक है, हो गया, बोर्ड पे सही से है फोकस, सही है, ठीक है। तो ये क्या है बता, फाइलम टीनोफोरा। नज़दीक से जब फोकस करता है तो एक ही चीज़ पे कर पाता है, ठीक है, क्योंकि ऑटो फोकस मोड ऑफ रहता है इसका। कौन सा अभी पढ़ा रहा था, ये देखो प्लेटी हेलमिन्थ्स का भी फोटो है, फ्लैट वर्म, देखो dorso ventrally flat, liver fluke, यही तो अभी बताया था ना दोनों, ठीक है। थोड़ा ही सा दे रखा है, इलेवेंथ का बुक है, समझ गए ना, जितना जितना मैं पढ़ाया उतना ही दे रखा है, उसे बहुत ज़्यादा नहीं है। हाँ बाइलेटरल सिमेट्री ही जनरली लिखे हुए है, ठीक है, सही है, हम्म सही है। इसमें भी बाइलेटरल है, आपका भी बुक मैं चेक कर लेता हूँ, ठीक है। किसी किसी में दिया होता है इसलिए मैं बता दिया था, आप में भी शायद बाइलेटरल ही था। कौन सा है? हाँ बाइलेटरल ही है, ठीक है।
आगे बढ़े हम लोग, कैसा सिमेट्री है? बाइलेटरल सिमेट्री। कहीं कहीं पे दिया होता है, समझ गया ना, तो वो भी मैं बता दिया, क्योंकि ये सर्कुलर टाइप होता है ना, सिलेंड्रिकल टाइप, इसलिए लिख देता है। क्लियर। इसको राउंड वर्म भी हम कहते हैं क्योंकि ये राउंड होता है, अगर इसको काटोगे तो अभी खोल के दिखाया था ना, उस टाइप का दिखता है। Also called as round worm. Clear. अरे समझ में आता है कि नहीं तुम लोग को? आता ही होगा। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? राउंड वर्म भी बोल देते हैं, because they appear circular in cross section. ठीक है, because they appear circular in cross section. ठीक है भाई, अरे समझ में आ रहा है ना? तो अरे एक मिनट, सब चीज भूल जाता हूँ, मार्कर में इंक ही डालना भूल गया। ठीक है, इसको अगर काटोगे तो कैसा दिखेगा? सर्कुलर दिखेगा। ठीक है, इसका भी ये तो मैं मेल बनाया, ठीक है, फीमेल अब बनाऊंगा। इसमें मेल फीमेल में दोनों में बड़ा डिफरेंस होता है। ठीक है, और मेल है तो इसको और छोटा कर देंगे। इसमें फीमेल का साइज बड़ा होता है। जनरली आदमी के केस में क्या होता है, मेल का साइज बड़ा होता है, फीमेल का साइज कम होता है। ठीक है, लगभग लगभग केस में, समझ गया ना। लेकिन यहाँ पे कुछ और चल रहा होता है, समझ गया। यहाँ पे फीमेल का साइज बड़ा होता है, मेल का साइज छोटा होता है। फ्रॉग में भी ऐसा ही होता है, समझ गया। मेल फ्रॉग छोटा होता है, फीमेल फ्रॉग बड़ी, और इसमें भी फीमेल बड़ी मेल छोटा। क्लियर? ठीक है, बना दे क्या, जैसे मान ले ये फीमेल है, आ, हाँ हो गया, हो गया। ठीक है, ये थोड़ा ज़्यादा मोटी हो गई फीमेल, अब कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, मेल मोटा नहीं होना चाहिए बस। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये जो ऑर्गेनिज्म होता है ना, ये सेगमेंट में नहीं टूटा होता, अनसेगमेंटेड, आपको प्लेन नजर आ रहा होगा। क्लियर, अच्छी बात है। ठीक है, डाइजेस्टिव सिस्टम इसके पास कंप्लीट होता है, समझ गया ना। डाइजेस्टिव सिस्टम क्या होता है बता? कंप्लीट होता है। कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम का मतलब समझते हो? ऐसा ऑर्गेनिज्म जिसके पास माउथ और एनस दोनों हो। क्या हो? ठीक है, कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम का मतलब क्या होता है? जिसके पास माउथ और एनस दोनों हो, उसी को हम बोलते हैं कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम। क्लियर? इसमें माउथ और एनस क्या होगा? दोनों होगा। क्लियर? माउथ एनस दोनों होगा। ठीक है, मान ले ये यहाँ पे माउथ है इसका, ठीक है, ये मान ले माउथ है, इतना पतला नहीं बनाते, ये मान ले इसका क्या है, माउथ है। तो कुछ यहाँ पे इसका एनस मान लेते हैं, ठीक है, ये इसका एनस है, क्लियर। ये कौन सा है? मेल वाला। ये कौन सा है? फीमेल वाला, फीमेल वाली, ठीक है। <laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं। क्लियर है? इसमें किसी को कोई भी दिक्कत नहीं होगा, नहीं ना दिक्कत। ये पहला एनिमल्स है जिसके पास ना कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है, समझ गए, और स्ट्रेट भी है, क्लियर। फर्स्ट एनिमल है complete and straight alimentary canal, ठीक है। फर्स्ट एनिमल्स हैव स्ट्रेट, सीधा, समझ गया ना, straight and complete alimentary canal. Complete मतलब जिसके पास माउथ है ना दोनों हो, क्लियर। अरे क्लियर है भाई, माउथ एनस, ठीक है, दिखा। अब पूरा इसका बॉडी काट काट के नहीं पढ़ना है, समझ गया, वो काम उनका नहीं है, ठीक है। ये जो मेल होता है ना, यहाँ पे इस टाइप का दो निकला हुआ से स्ट्रक्चर होता है। ये स्ट्रक्चर क्यों होता है? ताकि फीमेल पार्टनर से फ्यूज, मतलब समझ रहे हो ना, कॉपुलेशन कर सके। कॉपुलेशन का मतलब होता है मेटिंग, क्लियर। इसको पेनियल स्पिक्यूल्स बोला जाता है, ठीक है। क्या है ये? पीनियल स्पिक्यूल्स, ठीक है। मतलब ये क्या चीज में मदद करेगा? रिप्रोडक्शन में, ठीक है, ठीक है, समझ गए, क्लियर है ना। ये मेल में बस होता है, फीमेल में नहीं, ठीक है। और मेल का साइज छोटा, मेल कैसा होता है? शॉर्ट होता है, और ये लॉन्ग। ऐसा ही कुछ मेंढक में भी देखने को मिलता है, फ्रॉग में, क्लियर। आगे बढ़े हम लोग, बढ़ते हैं आगे, ठीक है, समझ में आ गया। इसका एग्जाम्पल देखोगे, एग्जाम्पल मैं बुक से लिख देता हूं, ठीक है। क्या क्या इसमें दिया है? एस्केरिस, वुचरेरिया ब्रांक्रॉफ्टाई, एनसाइक्लोस्टोमा। इसमें तो बहुत कम है, इलेवेंथ वाले में कम है, तीन ही है। रुक जाइए आप, इससे ज़्यादा आपके बुक में होगा, ठीक है, लिख देता हूँ इसी में से। इसमें भी सेम ही है, एस्केरिस होगा पहला। एस्केरिस का ये कैसा होता है? जाइंट इंटेस्टाइनल वर्म, ठीक है, राउंड होता है इसलिए राउंड वर्म भी बोल देता जाता है, ठीक है। एनसाइलोस्टोमा, इसको हुकवर्म भी बोला जाता है, हुक होता है इसके पास।
ठीक है, वुचरेरिया वैनक्रॉफ्टाई, इसको फाइलेरियल वर्म भी बोला जाता है, फाइलेरिया में ये हुआने में मदद करता है, हालांकि होना अच्छा चीज़ नहीं है, ठीक है। इंटेरोबायस, इसको पिनवर्म बोला जाता है। ये सब आप याद कर लीजिएगा, ठीक है, क्लियर, सब तो हो ही गया, ठीक है। Free living in soil, most of them are parasitic, produce disease in the host, ठीक है। पैरासिटिक वाला जो होता है वो डिजीज भी करता है। कहाँ पे लिखवाया था पैरासिटिक? आ, लिख दीजिए यहाँ पे, कहाँ पे लिखवा दूँ, यहाँ पे लिखवा देता हूँ। जो पैरासिटिक होता है, समझ गए, इसका जो कुछ मेंबर होता है ना निमेटोडा का, वो पैरासिटिक होता है। जैसे आपका ये हो गया फाइलेरियल वर्म, ठीक है, ये वाला वुचरेरिया वैनक्रॉफ्टाई, ठीक है, फाइलेरियल वर्म, ठीक है। एलिफेंटियासिस करा देता है, एलिफेंटियासिस, क्लियर है। बस यही सब एग्जाम्पल है, इससे ज़्यादा अब कुछ भी नहीं है, ठीक है। इससे ज़्यादा एग्जाम्पल आपको याद नहीं करना है, ठीक है। ये आपके बुक का भी सब देख लिया, एलेवेंथ वाले में एस्केरिस दे रखा है, एनसाइक्लोस्टोमा लिखवा दिया, हुकवर्म सही है, फाइलेरियल वर्म सही है, सब हो ही गया, तीन ही इसमें है, ठीक है, समझ गया ना। आगे बढ़े हम लोग, चलिए इसको जल्दी से नोट डाउन कीजिए। वीडियो स्टेबल है, एक मिनट नहीं है, तेरी शांत से रहना भाई, नहीं दिखा होगा तो मैं बता देता हूँ, हिला डुला किया था उस टाइम दिखाई होगा, समझ गए। इसमें किसी को कोई भी डाउट नहीं होगा। अब आते हैं हम लोग अगले टॉपिक पे। अगला टॉपिक है राउंडवर्म हो गया ना, एस्केलमिन्थस, निमेटोडा, क्लियर। इस सब का अलग अलग नाम होता है। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग, अब आते हैं हम लोग अगले फाइलम पे, ठीक है, Phylum Annelida. क्या क्या करवा दिया, पोरीफेरा करवा दिया, नाइडेरिया करवा दिया, टीनोफोरा हो गया तीसरा, चौथा था प्लेटीहेलमिन्थस, पांचवा एस्केलमिन्थस, छठा एनेलिडा, ठीक है। एनेलिडा अब करवाता हूं, समझ गए। सेम ऐसा ही इलेवेंथ में भी पढ़ना है, समझ गए ना। आपको मैं अभी बुक तो दिखाया ही था, लगभग लगभग चीज आपका कवर ही रहेगा इलेवेंथ वाला। अरे भाई उतना ही आपको भी पढ़ना है, समझ गए, ऐसा नहीं है कि मैं ज्यादा पढ़ा रहा।
किसी भी कोचिंग में आप जाइए पढ़ाया ही जाता है, समझ गए। आप यूट्यूब पे पाँच मिनट का वीडियो देख के खुश हो जाते हैं, वो सब बेवकूफ़ बना रहे हैं, समझ रहे हो ना। कुछ भी नहीं होता है उस सबसे, पढ़ना पड़ता है, समझ गए ना। यूट्यूब पे मोस्ट ऑफ द टीचर गधा बना रहे हैं, ठीक है, सच बताऊं तो गधा बना रहे हैं, गधा भी नहीं महागधा बना रहे हैं। मतलब दस मिनट में, पंद्रह मिनट में, आधा घंटा में चैप्टर सब खींच देते हैं, जबकि ये चैप्टर समझो तो ये पढ़ाया जाएगा सही ढंग से तब बीस पच्चीस लेक्चर इसका लगेगा, ठीक है। मैं बहुत ज़्यादा कोशिश किया शॉर्ट करने का, समझ रहे हो ना। अब कोचिंग में इवेंट पढ़ाया जाता है, ठीक है, बीस बीस लेक्चर, पच्चीस पच्चीस लेक्चर इसका मिलता है, समझ गया ना। इवन मैं भी लूँगा कितना, अभी तक कितना हो गया, दसवां है ना, तेरह चौदह लेक्चर मेरा भी हो जाएगा यूट्यूब पे, समझ रहे हो। कम से कम अभी एक लेक्चर और आएगा जिसमें प-, लगभग तीन चार पाँच फाइलम और बचेगा, उसको कवर करवाऊंगा। उसके बाद दो लेक्चर और आएगा कॉर्डाटा के ऊपर, समझ गया। कम से कम तीन लेक्चर और आएगा, तेरह लेक्चर में होगा कम से कम। और लेक्चर ऐसा नहीं है कि कम कम पढ़ाता हूँ, बहुत ज़्यादा पढ़ाता हूँ, समझ गए। स्पीड में भी पढ़ाता हूँ थोड़ा सा, ठीक है, वो आपको पता लग ही रहा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला फाइलम है फाइलम एनेलिडा, छठा नंबर होगा फाइलम एनेलिडा, ठीक है। ये आप देख सकते हो, देखो ये जो जो मैं पढ़ाया वही सब दे रखा है इसमें। हम्म, देखो यही बताया था ना, रेडियल सिमेट्री, बाइलेटरल सिमेट्री, ये देखो यही है ना germ layer, ectoderm, endoderm, mesoderm, इसमें मिसोग्लिया, मिसोग्लिया, मिसोडर्म दिख रहा होगा। हार्ट का टाइप ये सब नहीं बताया, ठीक है, वो सब इंपॉर्टेंट नहीं है। ये देखो सिलोम, यही ना सिलोम पढ़ना था आपको। अभी सेगमेंटेशन के बारे में एनेलिडा में पढ़ाऊंगा, समझ गया ना। हाँ, लगभग लगभग चीज डन ही है। पोरीफेरा ये सारा एग्जाम्पल बताया ही था, ये भी पूरा पढ़ाया ही था। यही होता नीडोब्लास्ट, बोला था ना फेंक के मारता है, यही है नाइडेरिया में, ठीक है, जो कि फेंक के मारता है। ये आप देख लिए टीनोफोरा, प्लेटी हेलमिन्थ्स देख लिए। अब आप देख रहे हैं एस्केलमिन्थस, एस्केलमिन्थस भी देख लिए। अब देख रहे हैं आप एनेलिडा, समझ रहे हो। तो एक एक चीज को अच्छे से पढ़ना ही पड़ता है, क्लियर। छोड़ छाड़ के पढ़ाऊंगा सारा उड़ जाएगा। ये था बस एनिमल किंगडम, चैप्टर नंबर फोर है। उसके बाद चैप्टर थ्री है प्लांट किंगडम। हालांकि प्लांट किंगडम मैं बहुत डिटेल में नहीं पढ़ाया क्योंकि पढ़ना नहीं है, ठीक है, इसलिए नहीं पढ़ाया। ये देखो नॉमेनक्लेचर ये सब पढ़ाया था, वो इसमें पढ़ना है। यहाँ पे, यहाँ पे देखो इधर पे biological name are generally in Latin word italics, समझ गया ना, टेढ़ा करके लिखा जाता है बुक्स में, कॉपी में अंडरलाइन करके, ये सब इलेवेंथ का है, क्लियर। और आपको भी पढ़ना है, ये नहीं है कि आपका नहीं है। चलिए आगे बढ़े, हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब है अगला फाइलम, फाइलम एनेलिडा, एनसीईआरटी का बुक है, बहुत कम है इसमें। एनेलिडा का मतलब होता है ये एक वर्ड से आया है एन्यूलस, या सीधे बोल दो ना एनेलिडा का ही मतलब क्या होता है, छोटा छोटा रिंग, मतलब छोटा छोटा रिंग से मिलके ये ऑर्गेनिज्म बना होगा, रिंग लाइक ऑर्गेनिज्म होगा। जैसे अर्थवर्म, अर्थवर्म देखे हो? अरे केचुआ देखे हो भाई? नहीं देखे हो? अरे चेरा, चेरा फार्मर बेस्ट फ्रेंड, केचुआ, अलग अलग नाम बोल दिया, ठीक है। तो वो क्या है बता? अर्थ्रो, सॉरी एनेलिडा का मेंबर है, ठीक है। क्यों है एनेलिडा का मेंबर? क्योंकि उसके पास लिटिल रिंग होता है, वो छोटे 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 रिंग से बना होता है, क्लियर। अरे सही बात है ना भाई, आगे बढ़े हम लोग। ये ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल होता है, कैसा होता है? बिल्कुल तुम्हारे जैसा होता है। ये बात हंड्रेड परसेंट गलत है, तुम्हारे जैसा नहीं होता है, ठीक है। देख रहे हो, किसान का बेस्ट फ्रेंड है, तुम किसके फ्रेंड हो? चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके पास बाइलेटरल सिमेट्री होता है, समझ गए? कौन सा सिमेट्री? बाइलेटरल सिमेट्री, समझ रहे हो ना। इसको बोला जाता है एनेलिडा का जो मेंबर है, किसान का बेस्ट फ्रेंड। तुम्हारा कोई बेस्ट फ्रेंड है? अगर है तो कमेंट में नाम बता सकते हो, अच्छा वाला फ्रेंड। देख रहे हो, बुक वाला बुक में खुलेआम लिखता है earthworm is the best friend of farmer. तुम्हारा नाम नहीं मिलेगा बुक में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये नहीं सोचना कि अर्थवर्म रहते कितना अच्छा रहता, मेरा नाम बुक में लिखा होता। <laughs> क्या क्या सोचने लगता है बच्चा। चल इधर ध्यान दे। चलिए हाँ, इसका जो कुछ मेंबर होता है ना वो कीड़ा जैसा दिखता है, कुछ नहीं अधिकतर मेंबर, इसलिए इसको हम वर्मी फॉर्म भी बोल देते हैं। वर्मी फॉर्म मतलब कीड़ा जैसा, समझ गया, वर्म लाइक, क्लियर। इसका बॉडी सिलेंड्रिकल होता है, जनरली सिलेंड्रिकल, कभी कभी डोर्सो वेंट्रली ये भी फ्लैट होता है, डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड बॉडी होता है। हाँ पता है मुझे स्पेलिंग गलत है सो, ठीक है, डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड। अरे ओ है, ओ ओ ओ, कौन साफ सुथरा करेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये कहाँ पे पाया जाता है? आराम से मस्त मस्त रहता है, ठीक है। लैंड पे भी मिल जाएगा तुम्हें, ये पानी में भी मिल सकता है, लैंड वाटर दोनों पे। जनरली पानी में, जब पानी का सीजन आता है तब वो निकलता है, समझ गए। इसका कुछ मेंबर पैरासिटिक भी होता है, सम आर पैरासिटिक. पैरासिटिक क्या होता है बता? लीच, लीच जोक इसको बोला जाता है। कभी काटा है? बचपन में मुझे एक बार ये काटा है, समझ गए, नहाने के समय कभी काटा है। भैंस उसको पकड़ लेता है। गांव में बाढ़ आता था ना, तो हम लोग बहुत बच्चे थे उस टाइम पे, लगभग दो हजार कितना सात आठ में आया था बाढ़, उस टाइम काटा था, बहुत छोटा था मैं।
ठीक है, उस टाइम पे गाय भैंस को भी काट लेता था ये लीच, समझ रहे हो, गाय भैंस को भी। अब मतलब अभी भी काटता है <laughs> अभी थोड़ा कम रहता है, समझ गए, लेकिन पहले थोड़ा ज़्यादा आता था। हम लोग के इधर बाढ़ आता था, तो अभी भी जहाँ बाढ़ आता है वहाँ पे जोक बहुत ज़्यादा रिप्रोड्यूस कर जाता है, बहुत परेशान करता है। मवेशी सब जो भी होता है, कैटल, उस सबको पकड़ लेता है, बहुत परेशान करता है। ठीक है, आगे बढ़े हम लोग, बढ़ते हैं। ठीक है, आगे बढ़े। ठीक है, समझ गया ना। तो ये कहाँ कहाँ पे मिलेगा, लैंड पे, वाटर में, समझ गए। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, लैंड फ्रेश वाटर सब जगह पे मिल जाएगा। अरे तो लिख ही दिया, फिर भी लिख देता हूँ। लैंड पे, पानी में ये फ्रेश वाटर में मिल जाएगा, साफ सुथरा वाला पानी में। इवन इसका कुछ मेंबर मैरीन वाटर में भी मिलेगा, समुद्र के भी वाटर में मिलेगा। समझ गया? अरे समझा नहीं, तू नहीं समझा। ठीक है, इसके पास सिलोम होता है, समझ गया, इसके पास सिलोम होता है, समझ गया ना, ट्रू सिलोम होता है इसके पास, ट्रू सिलोम। ये पहला मेंबर है, first member, first member having true coelom, very very important, OP line. Clear? अरे समझा कि नहीं समझा? डाइजेस्टिव सिस्टम इसके पास पूरा वेल डेवलप्ड होता है। अरे तेरी कितना गंदा लिख रहा हूं मैं, अब अच्छे से लिखूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। पूरा गला मेरा फंस चुका है, तेरी फिर से लाइट गड़बड़ा गया, फुट, फुट, बंद ही हो गया पिटने पे। अरे नाराज क्यों इतना हो रहे हो भाई, तक शांति से रह, हो गया ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, बढ़ते हैं हम लोग। कहाँ थे हम लोग? डाइजेस्टिव सिस्टम वेल डेवलप्ड, ठीक है, किसमें? एनेलिडा में। आगे बढ़े, ठीक है। इसका जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है ना वो वेल डेवलप्ड है, ट्यूब लाइक होता है, समझ गया, ट्यूब लाइक, नली जैसा, कंप्लीट होता है। कंप्लीट मतलब समझते हो ना, जिसके पास बोथ माउथ और एनस हो, माउथ और एनस दोनों हो, उसको हम बोलते हैं कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम, समझ गया, ठीक है। इसका जो बॉडी होता है, किसका? एनेलिडा का, वो सेगमेंट में टूटा होता है। इसका एक और नाम भी है, इसको हम बोल देते हैं मेटामेरिक सेगमेंटेशन। क्या बोलते हैं? Metameric segmentation.
ट्रू सेगमेंटेशन अर्थवर्म में नजर आ जाएगा। क्लियर? ठीक है, इसके नर्वस सिस्टम भी इसके पास ठीक ठाक होता है, ठीक है। यहां तक ब्रेन आ चुका है, समझ गए ना, ब्रेन नर्व कॉर्ड ये सब इसके पास होता है, ठीक है। ब्रेन होता है, नर्व कॉर्ड होता है, इसके पास इवन नर्व्स भी होता है। क्लियर? आगे बढ़े हम लोग। अब बात आता है ये चलता कैसे है, लोकोमोशन कैसे करता है। वेट बताता हूं। नोट्स में आज थोड़ा घिचपिच घिचपिच हो गया, समझ गए ना, पहला पेज में, तो उसको ठीक कर लीजिएगा। मैं जब पढ़ा रहा था तो वहां पे Ctenophora को नोट से हटा दिया था, समझ गया ना, क्योंकि पढ़ना नहीं है, फिर बाद में ऐड कर दिया, इस कारण से थोड़ा सा जगह में लिखना पड़ा, ठीक है ना, तो उसको मेकअप कर लीजिएगा। पता है ना सभी लोगों को नोट्स कहाँ मिलता है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में सीधे लिंक मिलेगा, उसको क्लिक करके डाउनलोड हो जाएगा। ज़्यादा इधर उधर नहीं घूमना। अभी वेबसाइट अभी मेरे पास नहीं है, समझ रहे हो ना, इसके वजह से वेबसाइट नहीं दे पाता हूँ, अभी वैसे ही काम चलाना पड़ता है। कोशिश करूँगा बन जाए इस साल, समझ गए, इस साल तक कोशिश करूँगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सब चीज़ में पैसा लगता है, समझ रहे हो ना, पैसा अभी नहीं है उतना कि वेबसाइट से बनवा पाऊँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात आता है कि लोकोमोशन कैसे करता है। इसका एक एग्जाम्पल हम लोग देख लेते हैं, एक ऑर्गेनिज्म बना के समझते हैं। जैसे ये ऑर्गेनिज्म है जिसका नाम है नेरिस, क्या बोलते हैं इसको हम, नेरिस, ठीक है। पूरे बॉडी में ऐसा ऐसा होता है, समझ गए ना, पूरे बॉडी में होता है। आपको जितना डिजाइन बनाना है बना दीजिए। ये क्या है बता, नेरिस है। क्या है, नेरिस है। ये जो नेरिस है ना, इसमें आपको ये जो फूला हुआ सा दिख रहा है, इसको बोला जाता है पैरापोडिया। क्या बोला जाता है, पैरापोडिया। ये जो छोटू सा निकला हुआ पैरापोडिया के ऊपर नजर आ रहा है, इसको हम बोलते हैं सीटी। क्या बोलते हैं, सीटी, सीटी बजा। क्लियर, समझ गया ना, क्लियर? अरे क्लियर है भाई। ये क्या है, ये जो छोटा सा नजर आ रहा है सीटी है, साइड में निकला हुआ है, या पैरापोडिया भी बोल सकते हो, समझ गया ना, नेरिस के केस में। क्लियर? नहीं तो सीटी इसी को बोल दो। ये अगर मोटा रहेगा पैरापोडिया, छोटू सा सीटी, ठीक है। क्लियर? अरे क्लियर है भाई कि नहीं है क्लियर?
क्लियर है? क्लियर है? अरे देखना यार, ये हो गया पैरापोडिया, ये जैसे हो गया, इसके ऊपर ऐसा अगर निकला हुआ है छोटू सा तो इसको क्या बोल देंगे, सीटा या सीटी भी बोल दो, सिंगुलर प्लूरल है। क्लियर? क्लियर है ना? इसी को हम लोग जूम करके देखे हैं, जूम करके मतलब बड़ा करके देखे हैं। क्लियर? तो इसको लोकोमोशन में मदद करता है पैरापोडिया और सीटा दोनों। क्लियर? समझा ना? अरे तू नहीं समझा, अरे समझा कि नहीं समझा? नहीं तू नहीं समझा, देख इधर ध्यान से, ठीक है। तो लोकोमोशन में क्या चीज मदद करता है? पेयर्ड लेटरल अपेंडेजेस। देखो हमेशा जोड़ा में है, जोड़ा में, समझ गए? देखो इसका टांग भी जोड़ा में है, तुम अकेला हो, देख रहे हो भाई। लोकोमोशन क्या चीज से करेगा बता? पेयर्ड लेटरल अपेंडेजेस से, ठीक है। अपेंडेजेस मतलब होता है आउट ग्रोथ, जो बाहर की तरफ निकला हुआ है, जो क्या है बता? पैरापोडिया। क्या चीज में मदद करता है? घूमने में, घूम फिर करने में, लोकोमोशन में, ठीक है। आगे बढ़े हम लोग, ठीक है। और सीटा भी होता है, ये भी मदद करता है। ये काइटिनियस, काइटिन का बना होता है, काइटिनियस, ठीक है। क्लियर क्लियर क्लियर। एक केमिकल है, समझ गया ना, ठीक है। ये जो सीटा है ना, ये चलने में भी मदद करता है और ये अटैचमेंट में भी मदद करता है। क्या चीज मदद करता है बता? अटैचमेंट में, अटैचमेंट में क्या चीज के ऊपर? सरफेस के ऊपर, ठीक है। जैसे मान ले ये अर्थवर्म है, ये तो नेरिस है, ठीक है, अर्थवर्म है, तो उसको जमीन से चिपक के चलना पड़ेगा ना, ऐसा ना हो कि गिर जाए, दीवार पे चढ़ेगा उलट जाए, ठीक है, ऊपर से गिर जाए, तो उसके लिए क्या होता है? सीटा लगा होता है, जिसके हेल्प से वो चलता है, समझ गया ना, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अरे दिखा ना, ये डायग्राम समझ में आया क्या है? नेरिस है, नेरिस। लीच भी बना सकते हो, लीच थोड़ा मोटा ताजा होता है, कुछ इस टाइप का होता है। ये क्या है बता? लीच है, यही खून को चूसता है। क्लियर? ये कैसा है? पैरासिटिक है, समझ गया ना? क्लियर? कैसा है? पैरासिटिक है। क्लियर? इसमें किसी को कोई भी डाउट नहीं होगा। क्लियर? ये क्या है? सकर है इसके पास, चूसने वाला। ये क्या है? सकर, ठीक है। ये सकर को नीचे भी बना सकते थे, इसको मैं रोटेट करा दिया, ठीक है। आगे बढ़े, आगे पीछे दोनों जगह पे सकर होता है, यहाँ पर भी होता है सकर।
अर्थवर्म भी आप बना सकते हैं। अर्थवर्म क्या होता है, इससे पतला होता है, ये बहुत मोटा होता है और ये छोटा होता है। अर्थवर्म पतला होता है और लंबा होता है। क्लियर, थोड़ा ज्यादा पतला हो गया बीच में, ठीक है, सेगमेंट में तोड़ दो, ठीक है। अर्थवर्म के बारे में ना डिटेल में इलेवेंथ में पढ़ना है, इसलिए अभी पगलाने का जरूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ यहाँ आसपास जेनाइटल पोर भी होता है, इस सब के बारे में डिटेल में नहीं देखना है। यहाँ पे होता है जेनाइटल पोर जो कि रिप्रोडक्शन में मदद करता है, इस सब के बारे में आपको नहीं देखना है। इसका माउथ होता है अंदर से खुला होता है, कैसे खुलता है सब आगे पढ़ना है। क्लियर, अभी घबराने का जरूरत नहीं है। दिखा दूँ फोटो, दिखाता हूँ बुक में। देख अर्थवर्म के बारे में पूरा डिटेल में पढ़ना है। फ्रॉग, ये देखिए अर्थवर्म है, ठीक है, यही अर्थवर्म है, इसका मुंह यही है, ठीक है, देख रहे हैं अंदर से खुला हुआ, ठीक है, इसी के बारे में आपको पढ़ना है। फोकस कर, फोकस, ठीक है। सीटा दिख रहा है, सीटा समझ गया ना, जिसके हेल्प से चलता है। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। आगे बढ़े हम लोग, बढ़ते हैं। दिख रहा है कि नहीं बोर्ड पर अच्छे से दिख रहा है, बढ़िया है। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग, आगे बढ़े, आगे बढ़े। और भी इसका कुछ बता दूं कैरेक्टर, छोड़ भाई बहुत हो गया। अब इसका एक दो को एग्जाम्पल लिख देता हूँ, देख ही लिए अर्थवर्म, लीच, ये सब एग्जाम्पल लिख भी देता हूँ जो आपके बुक में है। कौन सा टॉपिक है, एनालिडा। क्या क्या दे रखा है, नेरिस, सैंडवर्म बोलते हैं इसको, नेरिस। नेरिस के बारे में हम लोग देख चुके हैं फोटो, ठीक है। और भी है हिरुडिनेरिया, ठीक है, यही काटता है, इंडियन कैटल लीच है, ये आदमी को भी पकड़ लेता है, समझ गए, मवेशी को तो खूब पकड़ता है, समझ गए। That suck blood from the host, ठीक है। और भी है एफ्रोडाइट, एफ्रोडाइट को सी माउस भी बोला जाता है, क्लियर। अर्थवर्म का भी है फेरेटिमा पोस्थुमा, पी छोटा होता है, समझ गया ना, साइंटिफिक नेम है। ये क्या है, अर्थवर्म।
क्लियर ना? बस इतना ही आज रहने देते हैं। छह फाइलम आपका हो चुका है, समझ गए। अब अगले दिन मैं आगे बताऊंगा, समझ गए। इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, लर्न कर लीजिएगा। All the best, bye bye, जय हिंद।